मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम है बांगजा जो एक बिजनेसमैन है यह हमसे इंट्रडियूस होता है बांगजा का इंट्रिव लेने के लिए एक आत्मी आया हुआ था क्योंकि उसे बांगजा पर एक बुक लिखनी है बांगजा को नहीं लगता कि उस पर अच्छी स्टोरी बनेगी पर बुक राइडर गहता है आपसे इंट्रेस्टिंग स्टोरी किसी की भी नहीं है आप इस एरिया के एक बड़े गैंग्स्टर हो यहाँ गैंग्स्टर का मतलब यह है कि बांगजा ने एक रिवॉल्ड किया था बांगजा भी एगरी करता है और इसके बाद उसकी स्टोरी सुरना स्टार्ट करता है बांगजा कहता है कि मैं हमेशा सिर्ब इसनेसमैन नहीं था वो पहले सर्वंट हुआ करता था एक हाउस गेस्ट जिसका नाम था मा उसके साथ तूरहा करता था एक रॉयल अरिस्टोक्रैट के लिए वो सर्वंट था मूवी के फर्स सिन में हम देखते है कि मा बांगजा और एक लड़की इनके साथ डिनर कर रहे होती है मिस्टर मा के कैरेक्टर के बारे में यहां हमें पता चलता है कि वो एक बले बॉय टाइप कैरेक्टर है जो लड़की उनके साथ डिनर कर रहे थी उसके साथ भी वो फलर्ट कर रहा था लेटकी जब चली जाती है तो बांजा को कहता है कि वो मेरे साथ flirt कर रहे थी पर उसकी नजर तुम पर थी मिस्टर मा को पता है कि बांजा एरिस्टोक्रेट के लिए काम करता है तो मिस्टर मा पुछते है कि तुम्हें उसके लिए काम करना कैसा लग रहा है बांजा कहते है कि वो अच्छा है मुझे अच्छी तरीके से treat करता है यहाँ Aristocrat की बात हो रहे है Aristocrat का नाव Lee है मिस्टर मा कहते है कि Lee जब से छोटा था तो अब से मैं उसे देखता आ रहा हूँ अभी तोग वो actual में कैसा है यह हमें figure out ही नहीं कर पाया हूँ यानि कि ली जो है यह हमारा बहुत ही twisted character है अब next in में हम देखते है यह बांजा ली के साथ एक जगा पर dance देखने के लिए आया हुआ है यहाँ dance करने वाली का नाम जून है ली को जून का dance बहुत ही पसनाता है वो उससे अकेले में मिलना चाहता है यही जब बांजा ने पहली बार चून को देखा तो उसे उससे प्यार हो गया अपने master के order complete करने के लिए बांजा चून के पीछे पीछे उसके chambers में गया चून और उसकी servant फिर डर गे क्योंकि इस तरीके से कोई भी आर्मी उनके chambers में नहीं आता यह allowed नहीं है बांजा ने चून से कहा मुझा आपसे कुछ बात करनी है पर चून की servant ने उसे मना कर दिया तब थोड़ी दर में ली वहाँ पहुच गया ली ने pretend किया कि उसने बांजा को भेजा ही नहीं था उसने जोर से बांजा को जहापड़ वा रही वो चून के सामने अपना impression बनाना चाहता था ली चून को कहता है कि इसे आपको proper invitation देना चाहिए था इनकी बात चल रही थी तब ही और एक नोबेल मैन वहाँ पहुच गया वो चाहता था कि चून उसके लिए भी dance करे चून ने अब इसके लिए मना किया पर हो मान नहीं रहा था फिर इस नोबेल मैन और ली में fight होने वाली थी पर ली उसे मार नहीं सकता था तो इस situation में बांग जा पढ़ गया उसने इस नोबेल मैन को मार कर वहाँ से भगा दिया अब इस scene में हम देख सकते हैं कि ली चून पर impression जमाना चाता था इसी वज़े से उसे ने बांजाओ को slap किया था पर ये सब अब उल्टा हो चुका है जो नोबेल मैन चून का डांस देखना चाता था उसी को बांग जाने मारा चून को उसने अच्छे से प्रोटेक किया तो उसका इंप्रेशन अच्छा बन चुका है जो fight अभी अभी बांजा ने की इस वज़े से ली को चून से बात करने का chance चला गया ली उसे बड़ी तकलिफ दे सकता है बांजा जब मिस्टर मा के साथ है तो उन्हें अपनी सब worries बताता है मिस्टर मा उसे यह थे है कि अब तुमें उन दोनों के बीच फिर से एक meeting arrange करनी होगी चून को हमेशा उसकी सर्वन प्रोटेक करती है अगर उसे कुछ भी बताना हो तो सर्वन को यह बताना पड़ेगा अगर वो नहीं मानी तो सब plan चोपट हो जाएगा अब बांजा को question है कि वो ऐसा क्या करे कि चून की सर्वन वो जो भी कहे वो मान जाए जैसे कि मैं पता है इसका solution भी उनके पास होता है वो जैते है ऐसा मैं किसी को भी पता था नहीं पर मैं तुम्हें help करना चाहता हूँ जब तुम चून के सर्वन के पास होगे तो उसे चकर लेना तुम अगर उसे sensitive to touch करोगे तो तुमारी सारी बाते वो मान लीगी ये सिन यहीं खतम होता है और अगले दिन हम देख सकते हैं चून उसकी मदर और उनकी कुछ सर्वन्ट्स ये सब डिसकस कर रहे हैं ली एक नोबल मैन है अगर उसने चून से शादी कर ली तो ये बहुत बड़ा honor होगा मदर कहती है कि ली को तुम पसंद आ गए हो तुमारे लिए ज़रूर वो कोई ना कोई तो मैसेज भेजिगा ही ये बात ही कर रही थी तो ये बांगजा मैसेज देने के लिए वहाँ पहुचा जैसा मिस्टर मानी कहा था उसी तरीके से चुन के सरवन को उसने sensitively touch किया चुन की सरवन डर गे और इसने मैसेज चुन को दे दिया अब इसके बाद ली, चुन, चुन की सरवन और बांजा इन सब की एक meeting होती है ये एक waterfall पर आते है ली और जुन ज़रा walk के ले गए और थोड़ी से उन्होंने बात की चुन की सरवन का नाम दानी है तो दानी और बांजा ये दोनों meal cook कर रहे थे बाद में जब जुन और ली इन के पास आये तो चुन बांजा से बात करने लग गए ली से ज़ादा वो बांजा में interested है अच्छे से बांजा cook कर रहा था तो कहती है कि तुम कितना delicately cook कर रहे हो कल तुमने एक आदमी को मारा था तब तुम बहुत ही strong लग रहे थे बांजा में gentle और strong ये दोनो abilities एक की time पर है ये उसे बहुत अच्छा लगता है चुन ने बांजा की तारीफ की तो ली को ये अच्छा नहीं लगा बांजा का impression अब down करने के लिए ली चुन से एता है कि बांजा Mr. Mark के साथ रहता है इसी वज़े से उसे ये सब tricks आती होगी Mr. Maa बदनाम है और बांजा उसके साथ रहता है तो ये सुनकर चुन उसमें disinterested हो जाती है चुन यहाँ से जा रहे थी तो अचनक से उसका पेर लचक गया वो चल नहीं पाय रही उसका शूस पानी में गिर गया था तो बांजा डिरेक्ली जम मारता है पानी में से वो शूस लेकर आता है वो अब चल नहीं सकती थी तो बांजा अपने शुल्डर पर अब उससे घर छोड़ने जा रहा है घर जाती जाते चुन बांजा से कहती है कि तुम्हारा मास्टर बहुत ही आजीब है उसे खुद मुझे घर ले जाना चाहिए था तुम्हारे तो कपड़े भी गिले है बांजा कहता है अगर तुम चाहो तुम्हें नीचे में उतार सकता हो चुन उससे बुछती है तुम इस तरह से क्यों बात करे हो बांजा उससे कहता है तुम चुन को छोड़ने के लिए क्यों नहीं गए थे लिकेता है कि मैं हार्ट टुगेट खेल रहा हूँ यानि कि अगर मैंने उससे भाव नहीं दिया तो मेरे प्यार में वो और भी पढ़ जाएगी लीने यह सब बुक्स में पढ़ा था बांगजा वरेड हो चुगा है वो चुन के पैर में है पर अगर ली चाहे तो कभे भी चुन को पा सकता है उसे चुन सिर्फ अपने लिए चाहिए वो किसी भी हालत में उसे पाना चाहता है तो फिर वो मिस्टर मा की हेल्प लेता है मिस्टर मा भी उसकी desperation समझ कर उसे help करने के लिए ready हो जाते है वो फिर बांजा को सिखाते हैं गहते हैं कि जब तुम जून के साथ होगे तब relax होकर lean back करना और उसके shoulder पर देखना ये करने से वो uncomfortable हो जाएगी फिर तुम sneeze करना और उसे जक्कर लेना जब बांजा चून के साथ था और उसने try किया तो सचोस में work भी करता है चून को समझ में ने आया और अगले सेकर में बांजा कि वो बहुत past थी इसके बाद next year में हम देखते हैं कि मिस्टर मा बांजा से बात करते हैं वो गहते हैं चून के chamber से एक लेटर बहा जा रहा था जो लीग के लिए था यह लेटर मिस्टर मा ने पढ़ लिया मिस्टर लीग को उसने रात में मिलने के लिए इन्वाइट किया था इसमें सीरिल ट्यू बात है लिखी होई थी माजा कहते हैं कि चून ऐसा नहीं लिखेगी मिस्टर मा कहते हैं कि मुझे मालुम है यह उसकी मदर ने लिखा होगा यह उसकी मदर की एक trick है और सर्चूज में ऐसा ही था गलिसिन में यही चीज़ मदर और चून डिसकस करते होए हम देख सकते हैं मदर कहते हैं कि अब मैंने जो लेटर भेज दिया है इससे ओक कीचा चलाएगा इसके बाद उसे रिजाना यह तुम्हारा काम है मदर चून को ली के साथ होने के लिए फोर्स कर रही है मदर बांजा को लेकर भी उससे warning देती है कहती है उसके साथ तुम कुछ भी मत करना इसके बाद हम देखते हैं कि ली रात में चून के घर पर आता है उसने रात वही बिताई जब वो सुबा घर पर जा रहे थे तो ली बांजा से कहता है कि उसके रात बहुत यह अच्छी थी थोड़ी देर में उस स्टबंक पें स्टार्ट हो गया उस रात जो भी सब हुआ यह सब चीजें मिस्टर मां को बांजा बताता है मिस्टर मां कहते हैं कि अगर वो उसके साथ इंटिमेट हुआ होता तो उसका पेड नहीं दुखता तुम ज़्यादा वरी मत करो वो बांजा को कहते हैं कि अब तुम्हें जल से जल उसके साथ intimate होना है उसे वो कुछ tips देते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि रात में directly बांजा चून के पास पहुच जाता है उसे देखकर वो बहुत डर गई थी वो चिलाने वाली थी पर बांजा भी बहुत डर जुका था उसे request करता है कि प्लीज ऐसा मत करो गर किसी को पता चला तो मुझे वो सब मार डालेंगे चून बूशती है तो फिर तुम आई ही क्यो बांजा कहता है कि मुझे लगा था कि मैं इतना डरूंगा नहीं इसके बारे में उसने चून के साथ बात की चून अपनी सफाय में गए थी है कि मेरी मदर ने मुझे फोस किया था मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी मिस्टर मा को जब इस सब सीचुएशन के बारे में पता चलता है तो कहते हैं कि तुम्हें ज़रा केरफुल रहना चाहिए उसकी मदर बहुत ही डिंजरस है एक्चल में मिस्टर मा जब यंग थे तब चुन की मदर के साथ भी हो इंटिमेट होए थे एक साथ चुन की मदर और उसकी सिस्टर के साथ उनकी रिलेशनशिप थे चुन की मदर जिलस होगे और उसने अपनी सिस्टर कोई अंधा कर डाला इसलिए मिस्टर मा गहते हैं चुन की मदर बहुत ही डिंजरस है तुम्हें उन सब से डर कर रहना चाहिए बांजा सुनने के लिए रेडी नहीं है पूरी तरीके से चुन के पैर में है अब next-end में हम देखते हैं कि बांजा जब ली के पास पोश्चता है तो वो कहा जाने की तैर ही कर रहा है बांजा जब उसे पोश्चता है तो ली कहता है कि अपने higher education के लिए वो कहीं दूर जा रहा है उसे king के लिए एक बड़ी पोश्च चाहिए लीग बांजा से एक favor मांगता है वो गहता है कि मैंने चुन को एक promise किया था कि मैं उससे शादी करूँगा एक promise करने के लिए उसने एक contract पर sign किया हुआ था वो बांजा से कहता है यह रात में तुम चुप के सिभा जाना और वो contract चुरा कर लेकर आना जिस तरीके का contract चुन ने लीग के साथ किया है उसी तरीके का बांजा के साथ भी उसका है बांजा जब एक contract चुराने के लिए रात में भहाँ पहुचता है चुन उससे पकड़ लेती है बांजा उससे समझाता है तो चुन कहती है तुमने गलत contract पीक किया था उसे वो दूसरा contract देती है और वो ली को दिखाने के लिए उससे कहती है ली जब इस contract को देखता है तो बांजा और चून के बीच में जो हुआ था यही वो contract है अब ली को सब कुछ बात पता चल चुकी है पर वो ज़ादा care नहीं करता इसके बाद अपनी education के लिए वहाँ से वो चला जाता है बांजा और चून के लिए ली एक problem था अब वो वहाँ से जा चुका है तो इनके लिए सब कुछ सही हो चाता है चून के मदर के अच्छे से connections है तो एक businessman से उसे मिलाती है मांजा भी अच्छे से एक business करना चाता है slowly slowly उसका business grow तो होता ही है पर इसके साथ उसकी चून के साथ relationship भी grow होती है सब कुछ सही चल रहा था पर एक दिन अच्छानक से इन्हों न्यूस मिली कि ली ने exam पास कर ली है अब ली एक royal inspector बन चुका है वो directly king के लिए काम करेगा इसके बाद next in में ली अपनी post लेता हो में दिखता है कुछ royal लोग थे जो इसे honor देने वाले थे पर उनका stamp वो भूल चुके थे ली इन पर गुसा हो गया बाद में इन लोगों ने ली से बात की कहते हैं कि बहुत सारे तुम्हारे जैसे लोग आते रहते हैं बर कोई भी टिकता नहीं टिकते हैं वो लोग हैं जिनके पास personality हो और अच्छी सुनाने के लिए stories तुम्हारे पास वो दोनों चीज़े नहीं है बेचारा ली फिर फिर depressed होकर अपने एक कलीग के साथ बात करता है उसका कलीग जो है कि एक किंग के लिए magistrate बन चुका है लिए उससे कहता है कि हमने इतनी पढ़ाई की और इसके बाद भी हमें इस तरह से treat किया जा रहा है magistrate कहता है कि मैंने पढ़ाई तो एक ही चीज़ के लिए की थी, मुझे अच्छी लड़किया मिल सके ये Magistrate Lee को कहता है कि तुम अगर अच्छी stories King के लोग को सुनाओगे, तो तुम्हारा जल से जल promotion हो जाएगा, Lee करिंग है और उसे फिर एक idea आता है वो इस Magistrate को कहता है, और तुम्हें अच्छी जिन में हम देखते हैं, कि चौन भी अलग-अलग कपड़े लेकर ready हो रही है, उसके मतलर उसे पूछती है कि क्या Lee आ रहा है, इसी वज़े से तुम ready हो रही हो, चौन कहीं थी कि हाँ तुम ही तो जाती थी, कि मैं highest speeder पर sale हो जाओ, इसके बाद Lee चौन से मिलने के लिए आता है, पर Banja उसे रस्ते में रोक लेता है वो कहता है कि चौन की तबियत अच्छी नहीं है तुम से आज नहीं मिल सकती है, Lee उसे समझाने की कोशिश करता है, पर Banja मानता नहीं, Lee उसे कहता है, at least एक message तुम उसे दे दो, कि मैं उसे मिलना चाहता हूँ, इसके बाद हम देखते है कि चौन और Lee की meeting होती है जब Banja चौन से बोचता है, कि कि इस बारे में तुम बात कर रहे थे, पर चौन उसे कुछ भी नहीं बता दिये, जैसा Lee ने मैजिस्टाट को कहा था, कि चौन बहुत ही beautiful है तो मैं उसे पाना चाहिए, तो यही करने के लिए मैजिस्टाट चौन के घर पर आय हुआ है, वहाँ वो डांस देख रहा था और आसपास चौन कहीं भी नहीं थी वहाँ के इंजा से उसने कहा, मुझे चौन को ही देखना है, बांजा भी आसपास ही था तो बांजा ने मैजिस्टाट को समझाने की कोशिश की, कि चौन ज़रा बीमार है तो आपके लिए डांस नहीं कर सकती पर यह मैजिस्टाट माना नहीं उसने यहाँ तमाशा खड़ा कर दिया, थोड़ी दिन मैजिस्टाट के पास सोलजर्स थे तो उसने चौन को अरेस्ट कर लिया बांजा चौन को बचाना चाहता था पर बचाने बचाने में वो भी इंजोर हो गया बांजा एक बिजनसमैन है पर फिर भी उसके पास कोई भी पावर नहीं है वो सब लोगों से हेल्प मांगता है पर कोई भी उसे हेल्प करने के लिए रेडिय नहीं है इसके बाद टैरिकली वो लीग के पास आता है लीग बांजा से कहता है कि तुम तो मुझे उससे मिलने भी नहीं दे रहे थे बांजा के बहुत कीड़ी डाने के बाद वो उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है चुन को जहाँ बंदी बनाय हुआ है बांजा उसे रात में वहाँ मिलने के लिए जाता है उससे कहता है कि मैं सब को सही कर दूँगा जुन उससे कहती है कि तुम सिर्फ एक सरवंट हो, तुम कुछ भी नहीं कर सकते हैं बांजा भी इसके लिए आगरी करता है, वहता है कि ली यहाँ आ सकता है, वो जो भी करे वो तुम मान लेना अगले दिन मैजिस्टेट ने चुन को अपने रूम में बुलाया, उसके साथ वो जबरदस्ती इंटेमेट होने वाला था, तबी बाहर बांजा ने तमाशा खड़ा कर दिया मैजिस्टेट के ओरडर पर सब लोग फिर बांजा को मारने लग गए, कुजी बलो में ली फिर वहाँ पोच गया, ली ने अपना फेस कवर किया हुआ था, ली एक रॉयल इंस्पेक्टर है, वो किसी भी मैजिस्टेट को अपनी जॉब से निकाल सकता है, वो एक्रेटर है यो कह सकता है, तो यही चीज वो इस मैजिस्टेट के साथ भी करता है, यह जो सब था, उसका प्लान था, उसे कींग के लोगों ने कहा था, जिन लोगों के पास अच्छी स्टोरी जोति है, उन्हें अच्छा सा प्रोशन मिलता है, तो यही स्टोरी वो create कर रहा था, जब व चून से कहता है, magistert एक traitor था पर फिर भी हो magistert था. उसकी order तो मैं औबे करने चाहिए थी. चून ने order नहीं माने तो इसके लिए उसे torture करने की order देता है. चून को torture होता देखकर पांजा सब से कहता है यह चून married है इसी वजे से उँ marriage start के साथ नहीं रहना चाहती थी. चुन भी ली के साथ उसका marriage का contact जो था इस सब को दिखाती है उसका violation हुआ तो इसलिए वो जीना नहीं चाहती है वो इचाको लेकर अपने आपको मार लेती है ली फिर अपना जहरा सब को दिखाता है वो कहता है कि सिर्फ मैं चुन को टेस्ट कर रहा था अगर हो मर गे तो मैं क्या करूँगा ये सब एक नाटक था और ली को बताने के लिए एक अच्छी सी स्टोरी मिल चुकी है चुन का फिर इलाज किया जाता है और वो बच चुकी है ली पाउरफुल है तो उसने बांजा को कईदी बना लिया है आखरी बार चुन उससे मिलने के लिए आती है तो बांजा उससे I love you कहता है रहता है मुझे हक नहीं है पर फिर में तुमसे बहुत प्यार करता हो चुन और ली की शादी हो चुकी है पर फिर भी चुन ली से कहती है कि मैं जहां भी जाओंगे वहां मुझे बांजा चाहिए ये जहां भी होते है तो तुमसे एक साथ होते है इसी तरीके से इनकी रिलेशनशिप चल रही थी एक वाटरफॉल के पास जहां पर चुन बांजा और ली फर्स टाइम मिले थे वही पर हम एक सीन लेख सकते हैं ये माउंटन बर है और माउंटन बहुत ही हाइट्रेट था चुन ने जो किया है इससे ली हर्ट था तो इसी वज़े से उसने उपर से उसे धकिल दिया बांजा भी चुन को बचाने के लिए मीच आया उसे लेकर वहाँ से भाग गया ली ने इन दोनों को ढुणने की बहुत कोशिश की पर ये हमेशा भागते रहे और फिर से मूवी के फर्स में हमें जो दिखाया गया था कि बांजा पर बुक लिखी जा रही है बांजा एक पावरफुल गैंस्टर बन चुका है तो उसका कोई भी जादा बिगार नहीं सकता ये सब अपने लाइफ की स्टोरी बांजा भुक रैटर को सुना रहा था बांजा उसे फिर चुन को दिखाने के लिए लेकर जाता है चुन जब माउंटन से गिरी थी तो उसका सर पर चोट आ गई थी इसी वज़े से अब वो अमनॉर्मल हो चुकी है बांजा ब रैटर से कहता है ये सब तुम बुक में मत लिखना मेरा कैरेक्टर ही तुम इस बुक से निकाल देना तुम लिखना कि चुन और ली एक दूसरी से मिले उसी बाद ली अपनी स्टेडिस के लिए बाहर गया और जब एक दूसरी के साथ मिले तो उन्होंने शादी कर ली वो रैटर को एक सिंपल सी लव स्टोरी लिखने के लिए सजेस्ट करता है रैटर बुचता है कि आप ऐसा क्यों चाहते हो मांजा कहता है ये चुन एक सिंपल सी लव डिजर्व करती थी पर मेरी वज़े से उसे बहुत सारी परिशानियों से गुजरना पड़ा मांजा फिर चुन को अपने शोल्डर पर रखता है और पूरी गार्डन में घुबाता है इसी टाइब से उनकी फर्स डेट भी थी इसी तरीके से इस मूवी की एंडिंग हो जाती है